एक रिएक्शन है Bouveault Blanc रिएक्शन। सोडियम धातु और इथेनॉल परिशुद्ध यानी कि एब्सोल्यूट इथेनॉल के द्वारा एस्टर के अपचयन से प्राथमिक अल्कोहल बनता है। यहां पर एस्टर का रिडक्शन होगा, प्राइमरी अल्कोहल बनता है सोडियम धातु के द्वारा। यहां पर ध्यान दो, सोडियम धातु, सोडियम धातु सोडियम मेटल है Na, और इसका किसके द्वारा? Ethanol, ethanol, ethanol C two H five O H आपको देगा हाइड्रोजन, जितनी मर्जी। कोई एस्टर का, एस्टर, एस्टर क्या होगा? R C double bond O O R dash, इनके द्वारा। यहां पर दो आर है, अगर ये यहां से ब्रेक हो गया, यहां से टूट गया, तो अब बताओ यहां पर कितने हाइड्रोजन लगेगा कि अल्कोहल बना लेगा? आर सी ये वाला ओ एच बन जाएगा, और इस कार्बन को जितने हाइड्रोजन चाहिए, एक हाइड्रोजन ये ले लिया, यहां पर दो हाइड्रोजन और चाहिए, ये अल्कोहल बन गया। प्लस इधर की बात आता है आर डैश ओ तो है ही इसके साथ, और एक एच इसको लगेगा। टोटल खर्च हुआ है H, one two three four, four hydrogen लगेगा। इस तरह से दो टाइप का अल्कोहल हमें मिल गया। यही रिएक्शन है Bouveault Blanc रिएक्शन कहलाती है, जिसमें इथेनॉल सोडियम से रिएक्शन करता है और हाइड्रोजन प्रोड्यूस करता है, वो हाइड्रोजन इनसे रिएक्शन करता है एस्टर के साथ। अगर मेरे पास ये हो तो C H three C H two C O O C H three, ये है क्या चीज? एक एस्टर है, इसको क्या कहेंगे? मिथाइल एक दो तीन प्रोपियोनेट, ठीक है। बोलो जल्दी से क्या होगा, या फिर इसको ऐसा भी बोल सकते हो, मिथाइल तीन कार्बन को बोलेंगे प्रोप, सिंगल बॉन्ड को बोलेंगे N O A T E O eight. ये IUPAC नेम है और ये साधारण नाम है। चलो, इसका हाइड्रोजन कहां से आएगा बताओ? हाइड्रोजन कहां से आएगा? हाइड्रोजन आएगा यहां से।
सोडियम और एब्सोल्यूट इथेनॉल C2H5OH से। कितना हाइड्रोजन की जरूरत पड़ती है? चार। पहले से हमने सीख लिया है। यहां से ब्रेक हो जाएगा और ये बना लेगा C H three O H, और ये क्या बना लेगा? इतना हाइड्रोजन यहां पर लगेगा ऑक्सीजन में और यहां पर सी एच टू हो जाएगा। तो कितना हो गया? C H three, C H two, C H two O H. इस तरह से दो अल्कोहल बनता है। ये कहलाता है Bouveault Blanc रिएक्शन। कहां से ब्रेक होगा निश्चित है, तभी तो बता रहे हैं यहां से ब्रेक होगा।